महाराज महाराज जी की सिर्फ बारह साल आयु है लेकिन कह रहे हैं कि आप करोड़पति हैं। थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए आप करोड़पति महाराज अच्छा कुछ लोग कह रहे थे कि शादी उदी का भी कई लोग चर्चा कर दिए थे आपकी।
हाँ कर दिए थे लेकिन शादी नहीं करना है। हमारे हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी थे और हम भी बाल ब्रह्मचारी ही रहेंगे।
हम्म हम्म।
जी।
अभी जैसे कि बारह साल अभी आपकी उम्र बारह साल ही है तो कहीं एक युवावस्था को जब प्राप्त करेंगे अठारह साल बीस साल तब तो कहीं मन में ख्याल ना आ जाए शादी उदी करना है ऐसा कुछ।
नहीं अभी से हम दृढ़ संकल्प कर चुके हैं और शादी नहीं करेंगे और हम अपने विश्वास से कर सकते हैं शादी नहीं करेंगे।
हम्म हम्म हम्म। तो हिंदू जैसे वो कह रहे थे कि जब हिंदू हैं तो राम मंदिर में दलित पुजारी क्यों नहीं है? जब दलित भी हिंदू हैं तो दलित पुजारी राम मंदिर में क्यों नहीं है?
नहीं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. इस वक्त मेरी मौजूदगी Ayodhya के surajkund में है और मेरे साथ खास बातचीत करने के लिए वायरल suraj das mahraj जी हैं। इस समय जो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहे हैं। सीताराम, जय जय सियाराम,
जय जय श्री राम जय हनुमान जी।
जय हनुमान जी, जय सियाराम जी। जब जय श्री राम का नारा लगता है तो कुछ लोगों को आपत्ति होती है कि जय श्री राम का नारा क्यों लगता है। महाराज जी, उनके लिए आप क्या कहेंगे?
जिनको आपत्ति है वो कान बंद करवा ले या तो कान का ऑपरेशन करवा ले।
हम्म।
जी।
कहते हैं ये देश सबका है, सब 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 नारे चलेंगे, इसको सांप्रदायिक बताते हैं। कुछ लोग कहते हैं भगवा रंग सांप्रदायिक है।
सनातन धार्मिक है और सांप्रदायिक है तो क्या हुआ? ये जनता का तो ही है।
हम्म,
एक एक सौ अस्सी करोड़ जनता वास्तव सब चाहते हैं सनातन झंडा तो क्यों ना लहराएँ?
हम्म। सब देश के सभी लोग चाहते हैं।
जी जी सभी लोग चाहते हैं।
अच्छा, राम का मंदिर बन रहा है, अ, कितना उत्साह है, कितना उम-, उमंग है?
हमको बहुत उत्साह है बहुत खुशी है बहुत उमंग है और हम सब लोग धन्य है जो राम मंदिर हमारे यहाँ Ayodhya में बहुत भव्य निर्माण हो रहा है।
हम्म, हम्म। Ayodhya में भव्य मंदिर का निर्माण, लेकिन कुछ लोगों की इस बात से आपत्ति है, ए, इतना बड़ा मंदिर बनवा रहे हैं, वहीं कहीं अस्पताल बनवा देते तो शायद गरीबों का इलाज हो जाता, जो लोग दर दर भटक रहे हैं इलाज के लिए उनका इलाज हो जाता। कुछ लोग ऐसा सवाल कर रहे हैं कि क्या मंदिर की जगह अस्पताल नहीं बन सकता था?
नहीं अस्पताल बन सकता था लेकिन जहाँ राम मंदिर है राम मंदिर बनेगा। और यहाँ दर्शन अगर आप आए होंगे देखेंगे मंडली अस्पताल है। यह अस्पताल इंटरनेशनल अस्पताल शायद बन रहा है और इंटरनेशनल हवाई अड्डा बन रहा है।
हम्म, हम्म।
सब कुछ तो हो रहा है और क्या चाहिए?
उनसे क्या कहेंगे जो कहते हैं कि मंदिर की जगह अस्पताल बनना चाहिए जिससे गरीबों का भला होगा?
वो Ayodhya हमें और हमसे मिले हम उनको दिखाएँ अस्पताल बन रहा है कि नहीं और सब कुछ डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं।
हम्म,
मंदिर ही छोड़ बाकी सब कुछ डेवलपमेंट हो रहा है।
हम्म।
अच्छा कुछ लोग कह रहे हैं कि जो बाबरी मस्जिद थी है और रहेगी जैसे वो ऐसी साहब कह रहे थे कि वहाँ बाबरी मस्जिद थी है रहेगी। मैं अपने आने वाली वे पीढ़ियों को बताऊँगा कि वहाँ मस्जिद थी है और रहेगी। मतलब बाबरी मस्जिद के लिए वो कह रहे हैं कि अभी भी वो हमारे साथ संविधान को के रूल को तोड़ते हुए बनाया गया है।
संविधान को तोड़कर नहीं बनाया गया, कोर्ट आदेश दिया है तब बना है।
हम्म हम्म
और वो कह रहे हैं मस्जिद रहेगी तो मस्जिद तो टूट चुकी है, मस्जिद अब कहाँ रहेगी?
हम्म हम्म
अब राम मंदिर है, राम मंदिर था, राम मंदिर रहेगा।
हम्म।
और भड़काऊ भाईजान से यही अनुरोध है कि वो राम के ऊपर टिप्पणी मत करें, वरना ठीक नहीं होगा।
वो कहते हैं कि हमारा दे हमारा भी तो देश है क्यों क्यों हमारी मस्जिद को तोड़कर राम मंदिर बनाया गया है?
तो जहाँ राम मंदिर था वहाँ राम मंदिर बन रहा है, उनके लिए मस्जिद का जगह मिला है ना, मस्जिद बना, मस्जिद बनाए वो।
हम्म हम्म हम्म
कहीं कभी एक मस्जिद का निर्माण कराए यहाँ Ayodhya आकर कि टिप्पणी कर रहे हैं सिर्फ़।
हम्म
वो आकर एक आध मस्जिद बनवाए पहले, तब जाने कि हाँ वो मस्जिद मस्जिद बहुत करते हैं।
हम्म हम्म।
जी।
मस्जिद मस्जिद कर रहे हैं लेकिन मस्जिद भी तो नहीं बनवाए हैं।
वही चीज़ तो कह रहे हैं, मस्जिद मस्जिद कर रहे हैं, लेकिन मस्जिद एक शायद अभी कोई मस्जिद बनवाया नहीं होंगे वो।
हम्म हम्म हम्म।
वो सिर्फ़ टिप्पणी करना चाहते हैं, भड़काऊ भाईजान है वो वो मीडिया में छाए रहना होना चाहते हैं बस।
वो मीडिया में छाए रहने के लिए ऐसी बयानबाजी करते हैं।
जी जी जी, बस।
अखिलेश यादव के लिए क्या कहना चाहेंगे? वो कह रहे हैं कि बीजेपी ने इसे एक तरह से इवेंट बना लिया है। इसीलिए वो भी नहीं आ रहे। कांग्रेस भी आने से इनकार कर दी है कि भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में नहीं आए, क्योंकि बीजेपी ने अपना इवेंट बना लिया है, अपनी एक पार्टी का इवेंट बना लिया है, इसलिए वो नहीं चाहते कि आए।
भगवान किसी इवेंट के काबिल नहीं है, और अगर इवेंट वो बना लिए तुम भी बना लो, वो भी बना ले, सब बना ले, हम भी बना।
हम्म हम्म हम्म। वो कौन सा इवेंट बना ले? वो कौन सा इवेंट बना ले?
राहुल गांधी जी को कह रहे हैं आप और अखिलेश जी को कह रहे हैं, तो दोनों लोग अपना इवेंट बना ले, हम भी बनाए राम जी को इवेंट।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म
इस, इससे बड़ी खुशी क्या बात है जो राम जी को इवेंट बना लिए।
हम्म।
जी।
कह रहे नहीं पार्टी का पार्टी विशेष का कार्यक्रम राम जी को अपना बनाने के लिए।
पार्टी पार्टी से नहीं होती, पार्टी जनता से होती है। जनता जिसको चाहेगी वही पार्टी आगे निकलेगी।
हम्म।
जी।
जनता जिसको चाहेगी।
जी, जनता जाग चुकी है और जनता समझ चुकी है कि अब कुछ विकास होना है तो योगी जी और मोदी जी रहेंगे तभी विकास हो पाएगा।
हम्म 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 हम्म। योगी मोदी जी विकास करें क्या लग रहा है?
जी जी, चारों तरफा विकास हो रहा है।
हम्म। चौतरफा विकास हो रहा है।
जी जी जी।
हाँ।
ये सूरकुंड है, ये देखिए, यहाँ पहले कोई आता जाता नहीं था दर्शन के लिए।
हम्म हम्म हम्म
अब यहाँ दर्शन तो करते ही करते लोग हैं, यहाँ संध्या सवेरे आते हैं एक घंटा दो घंटा समय पास करने के लिए।
हम्म हम्म।
इतना भव्य बन गया, इतना सुरक्षित है, इतना स्वच्छ है। देखिए,
तो अखिलेश राज में ऐसा नहीं था क्या?
ऐसा नहीं था, आप किसी से पूछ लीजिए, यहाँ एक पेड़ पौधा नहीं था।
हम्म। अखिलेश यादव भी तो कहते हैं हम हमने भी विकास किया था।
विकास किया था और विकास हो रहा है, बड़ा अंतर है।
हम्म।
जी।
नहीं जब सत्ता में नहीं तो कहाँ से विकास करेंगे?
सत्ता में नहीं है लेकिन जनता सेवा तो कर ही सकते हैं।
हम्म।
ऐसा नहीं बोलना चाहिए उनको राम भक्तों को कि ये मानने लायक नहीं है, राम नहीं है, मंदिर नहीं बन रहा है, ये वो, ये गलत बयानबाजी हो रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा जो राम के अस्तित्व पर सवाल करते हैं कि राम भगवान कहाँ है राम भगवान एक वायरस की तरह है स्वामी प्रसाद मौर्य तमाम तरह की बयानबाजी करते हैं।
स्वामी प्रकाश मौर्य ही खुद हो चुके हैं वायरल इसी बयानबाजी से।
हम्म। हम्म।
ये गलत बयानबाजी कर कर वायरल हो रहे हैं, ऐसा नहीं चाहिए।
हम्म।
और राम का अस्तित्व जो खोजते हैं, वो खुद हिंदू हैं कि नहीं, उनसे इस बार सवाल करिएगा कभी कभी मिलेंगे तो।
हम्म। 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 नहीं कहते हैं कि जैसे कि हिंदुओं में जैसे आप कह दलित को आप हिंदू मानते हैं?
जी जी, हम सबको हिंदू मानते हैं, जो राम का है वो सब हिंदू है, और जो राम का नहीं है वो हिंदू नहीं है, वो मिक्सचर है और हम कुछ कर नहीं सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जी
जो जो राम का है वही हिंदू है।
जी जी।
जैसे जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य का जो बयान था ढोल गवार शूद्र पशुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी जैसे उसमें स्वामी प्रसाद मौर्य आप अपने समाज में कह रहे थे कि ढोल गवार शूद्र पशुनारी जो शूद्र हैं उनको ताड़ने की उनको मारने के लिए कह रहे थे इसलिए आप हिंदू ना बने तमाम तरह की इसलिए राम के अस्तित्व पर सवाल उठाए।
बताइए, वो शूद्र सबको बताते हैं वो क्या है?
हम्म
हम सब लोग यहाँ कोई शूद्र नहीं, सब राम के भक्त हैं, राम के सेवक हैं और हिंदू धर्म है, हिंदू राष्ट्र हो रहा है, बस।
हम्म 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 हम्म। तो हिंद जैसे वो कह रहे थे कि जब हिंदू हैं तो राम मंदिर में दलित पुजारी क्यों नहीं है? जब दलित भी हिंदू हैं तो दलित पुजारी राम मंदिर में क्यों नहीं है?
नहीं कर्म करना चाहिए ना, उतना उनको वेद आना चाहिए, उनको भगवान का पूजा पाठ आना चाहिए, जिसको आएगा वही तो करेगा।
हम्म हम्म हम्म
हर काम हर एक चीज़ सब इंसान करने लगेंगे।
हम्म
जैसे आप पत्रकार हैं, आप पत्रकार कर सकते हैं, हम मंदिर के सेवक हैं, हम सेवक ही कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये भाई लोग यहाँ के सेवक हैं, यहाँ की पौधा रखवाली हैं, माली, ये माली वाला काम करेंगे।
हम्म हम्म
जिसका जो काम है वो अपना काम करेगा, तभी धरती नियंत्रित में रहेगी।
हम्म हम्म।
जी,
मतलब जिसका जो काम है वो करे।
वो अपना काम करेगा।
हम्म।
जी,
अच्छा कुछ साधु संत कह रहे थे कि मैं जब 2017 में रामलला का दर्शन नहीं कर पाता था एक तिरपाल लगाने के लिए भी हमें सरकार से परमिशन लेनी पड़ती थी। क्या कहना चाहे उस समय को जिस तरह से आरोप लगते हैं कि उनके पिता पे कि मुलायम सिंह यादव ने कार सेवकों पर गोली चलवाई है।
ये बात सही है, गोली चलवाई थी, ये सब बहुत गलत काम था, पर अगर तिरपाल लगाने के लिए आदेश लेना पड़ता था तो उसमें कोई गलत नहीं था।
हम्म हम्म
अब तो आदेश नहीं लेना पड़ेगा, अब भव्यता से आप सब लोग सहयोग करिए और राम मंदिर बने, सभी लोग दर्शन करिए।
हम्म हम्म हम्म।
जी
भव्यता से राम मंदिर बने और दर्शन कीजिए।
जी जी।
अच्छा महाराज जी एक, एक सवाल है कि लोग कह रहे हैं कि महाराज महाराज जी की सिर्फ़ बारह साल आयु है लेकिन कह रहे हैं कि आप करोड़पति हैं। थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए आप करोड़पति महाराज हैं।
करोड़ों मतलब जनता चाहती है, इसलिए करोड़पति हैं हम।
हाँ।
जी
करोड़ों करोड़ों जनता चाहती है इसलिए करोड़पति है।
जी जी। हम पैसों को मतलब महत्व नहीं देते हैं, हम प्यार और भगवान का आशीर्वाद ही महत्व देते हैं।
हम्म हम्म। आप कई जगह के उत्तराधिकारी भी हैं थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइएगा।
महाराज जी हैं अभी अभी उनके बाद उत्तराधिकारी ही हैं।
हम्म। कहाँ कहाँ से?
एक चनाचरा मिश्रौली अम्बेडकर नगर में है मंदिर हनुमंत कुटी।
हम्म हम्म
वहाँ के महाराज जी हैं पर उनके बाद हम हैं।
हम्म।
और Hanumangarhi सेवा का मौका मिला है।
Hanumangarhi पर सेवा करते हैं।
जी जी।
हम्म। अच्छा कुछ लोग कह रहे थे कि शादी उदी का भी कई लोग चर्चा कर दिए थे आपकी।
हाँ कर दिए थे लेकिन शादी नहीं करना है। हमारे हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी थे और हम भी बाल ब्रह्मचारी ही रहेंगे।
हम्म। हम्म।
जी।
अभी जैसे कि बारह साल अभी आपकी उम्र बारह साल ही है तो कहीं एक युवावस्था को जब प्राप्त करेंगे अठारह साल बीस साल तब तो कहीं मन में ख्याल ना आ जाए शादी उदी करना है ऐसा कुछ।
नहीं अभी से हम दृढ़ संकल्प कर चुके हैं और शादी नहीं करेंगे और हम अपने विश्वास से कर सकते हैं शादी नहीं करेंगे हम।
हम्म हम्म
जी।
हम्म इतना मन में विश्वास है कि हनुमान जी की सेवा करेंगे प्रभु राम जी की सेवा करेंगे लेकिन शादी नहीं करेंगे।
जी जी शादी नहीं करेंगे प्रभु राम जी की हनुमान जी की सेवा करेंगे बस।
हम्म हम्म। और युवा हैं और आपकी उम्र के होंगे तो उनको क्या कहेंगे? क्या वो शादी विवाह कर लें कि आप जैसा संत बन जाए?
नहीं नहीं जिसको संत बनना है ये भी कोई बुरा काम नहीं संत भी बन सकते हैं।
हम्म
और जिसको शादी गमन करना है वो करिए भाई।
हम्म हम्म
हम क्यों कह दें सबको अपना जीवन जीने जी जी जी।
हम्म। सबको अपना जीवन जीने का हक है जो जैसा चाहे वैसा कर ले।
जी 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 जिसको जो अच्छा लगे वही कर लो बस।
हम्म
ये करिए कि आप गलत चीज़ें मत करिए बाकी पूजा पाठ आप करना चाहते हैं करिए।
हम्म
अगर पढ़ाई करना चाहते हैं पढ़ाई करिए।
हम्म
अगर माँ बाप की सेवा करना चाहते हैं माँ बाप की सेवा करिए पर गलत काम मत करिए बस।
हम्म हम्म।